Top fifteen most amazing facts about animals. मेंढक अपना खाना निगलते वक्त अपनी आँखों का इस्तेमाल करता है। खाना निगलते वक्त वो अपनी आंखें अंदर लेता है और अपने आँखों से वो खाना गले के अंदर पुश करता है, जैसे कि आप इस फोटो में मुंह के अंदर आँखों को देख सकते हैं। इसलिए हर वक्त खाना निगलते वक्त मेंढक आंखें बंद करता है। हिरन को टाइगर्स ग्रीन कलर के दिखाई देते हैं। हमारी आंखें रेड, ब्लू और ग्रीन कलर को प्रोसेस करती है, इसलिए हमें टाइगर्स ऑरेंज दिखाई देते हैं। लेकिन हिरन की आंखें सिर्फ ग्रीन और ब्लू कलर को प्रोसेस कर सकती है, इसलिए वो कलर ब्लाइंड होते हैं। इसलिए हिरन को टाइगर ग्रीन कलर का दिखाई देता है। आउल्स की आंखें अपनी जगह पर फिक्स होती है और वो हमारी आंखों की तरह मूव नहीं करती, इसलिए आगे पीछे राइट लेफ्ट देखने के लिए वो अपने हेड को घुमाता है। टाइगर्स की टंग कांटेदार होती है। उनके जबान पर छोटे कांटेदार हुक जैसी चीज़ होती है जिसे पैपिला कहते हैं। इसे उन्हें अपने शिकार के स्किन के ऊपर की फर चाट के निकालने में मदद मिलती है। हनी भी हमें काटने के बाद मर जाती है। इसकी वजह है कि मधुमक्खी का डंक कांटेदार होता है और जब वो हमें काटती है तब उसका डंक हमारे स्किन में अटक जाता है। फिर उस डंक को वो हमारी स्किन में ही छोड़कर निकल जाती है। लेकिन जब वो डंक टूटता है तब उसके साथ मधुमक्खी का डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, मसल और नर्व्स भी उस डंक के साथ निकल आते हैं। इसलिए मधुमक्खी डंक मारने के बाद मर जाती है। टाइगर्स के फर पे ब्लैक पैटर्न्स होते हैं, वैसे ही उनके स्किन पे भी होते हैं। मतलब अगर उनकी फर को शेव किया जाए तो उनके स्किन पे भी वही पैटर्न्स होते हैं जो उनके फर पे होते हैं। बर्ड्स एक सौ पचास मिलियन ईयर्स पहले छोटे मांसाहारी डायनासोर्स जैसे कि थेरोपॉड से इवॉल्व हुए थे। नाइनटीन सिक्सटी वन में एक सौ पचास मिलियन ईयर्स पहले का आर्कियोप्टेरिक्स का फॉसिल मिला था और ऐसा कहा जाता है कि यह सबसे पहला बर्ड था। उसे डायनासोर्स जैसे दांत थे और लंबी पूंछ भी थी। फ्रॉग्स हमारी तरह पानी नहीं पीते, बल्कि वो अपनी स्किन से पानी को एब्जॉर्ब करते हैं। उनकी पेट पे एक एरिया होता है जिसे ड्रिंकिंग पैच कहते हैं, जहां से वो पानी को एब्जॉर्ब करते हैं। हम कहते हैं कि शेर जंगल का राजा होता है, लेकिन नब्बे परसेंट शिकार शेर नहीं बल्कि लायनेस यानी शेरनी करती है। और शेर दिन भर सिर्फ आराम से बैठा रहता है, नहीं मतलब वो घर पे बैठ के अपनी परिवार की रक्षा करता है। यह है दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्ग जीव जिसका नाम है टार्डिग्रेड, जो किसी भी हालत में रह सकता है। ये माइक्रोस्कोपिक होते हैं। माइनस वन फिफ्टी डिग्री की ठंड हो या वन फोर्टी डिग्री की गर्मी, ये कहीं पर भी जिंदा रह सकते हैं। इतना ही नहीं बल्कि ये स्पेस में भी जिंदा रह सकते हैं। पानी के बिना भी ये दशकों तक जिंदा रह सकते हैं। ये व्हेल की उल्टी है जिसकी कीमत करोड़ों में है। व्हेल्स की उल्टी में एम्बरग्रीस नाम का सब्सटेंस होता है और एम्बरग्रीस परफ्यूम बनाने में इस्तेमाल किया जाता है, जिससे परफ्यूम हमारे स्किन पर ज़्यादा देर तक बना रहता है और खुशबू लंबे समय तक आती रहती है। कुछ साल पहले कॉन्डोर नाम के एक फीमेल बर्ड ने किसी भी मेल बर्ड के बिना अंडे दिए और उसमें से बच्चे भी पैदा हुए। इसे पैर्थेनोजेनेसिस कहते हैं। इन बच्चों को कोई फादर नहीं होता, सिर्फ मदर होती है। बहुत सारे एनिमल्स के फीमेल्स ऐसा कर सकते हैं, जैसे कि सांप, लिजार्ड्स और कुछ प्रजाति के शार्क्स और क्रोकोडाइल्स। छिपकली की टेल बहुत बार टूट जाती है, लेकिन असल में वो टूटती नहीं है, बल्कि छिपकली जानबूझकर अपनी टेल अपने बॉडी से सेपरेट करती है। वो ऐसा अपने आप को बचाने के लिए करती है, क्योंकि उसकी टेल टूटने के बाद भी हिलती रहती है, जिससे शिकारी का ध्यान उस टेल पे जाता है और छिपकली भाग सकती है। इतना ही नहीं बल्कि छिपकली की टेल टूटने के बाद फिर से पहले जैसे बढ़ने लगती है। आपने देखा होगा कि चींटियां हमेशा एक लाइन में चलती है। उसका कारण है कि जब किसी एक चींटी को खाना मिलता है तब वो फेरोमोन्स नाम का केमिकल सब्सटेंस जमीन पर छोड़ते हुए वापस जाती है, जिससे एक तरह की गंध आती है और इस वजह से बाकी की चींटियां उस गंध का पीछा करते हुए उस खाने तक पहुंच जाती है। बर्ड्स में सबसे बड़ी आंख ऑस्ट्रिच की होती है और ऑस्ट्रिच की आंख उसके ब्रेन से भी बड़ी होती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।